आयोध्या में राम भक्तों की भारी भीड को देखते वे खुद योगी अदितनात एक्शन में दिखाई दे रहे हैं उन्होंने राम भक्तों को कोई दिक्कत ना हो इसे लेकर कई सक्त निर्देश दिये उन्होंने भीड को विवस्थित करने को लेकर अधिकारियों को निर्देश दिये हैं कल सीम योगी अधितनात ने राम मंदर में दर्शन विवस्थाओं का जायजा लिया था सीम योगी ने सुरक्षा विवस्था का हवाई सर्वे भी किया तो रामनला की दर्शन विवस्था को लेकर सीम योगी अदितनात की ओर से और एक बड़ी खबर सामने आ रही है भारत रत्न से जुड़ी हुई केंद सरकार ने बिहार के पूर मुखे मंत्री करपूरी ठाकूर को भारत रत्न दिये जाने का एलान कर दिया और इस संबंद में राश्पती भवन की ओर से एक बयान जारी करके ये जानकारी दी गई करपूरी ठाकूर की आज सवी जैनती है और इससे पहले और मरणों परांत भारत रत्न से सम्मानित किये जाने का एलान किया गया पिछलों के बड़े नेता और बिहार के दो बार के मुखे मंत्री रह चुके करपूरी ठाकूर को केंदी सरकार ने उनकी सवी जैनती पर पूर्व संध्या पर भारत रत्न देने का एलान किया है पिए मोदी ने ट्वीट करके इस पर खुशी जताई है आपको बताए जन्नायक के तौर पर जाने जाते थे ये बड़ी अपडेट भारत रत्न से जुड़ी हुई केंदी सरकार ने तैंक किया है कि बिहार के पूर्व मुखे मंत्री करफूरी ठाकूर को भारत रत्न दिया जाएगा और इस समबन्द में राश्पती भवन की ओर से बयान भी जानी करके जानकारी दी अंगई है उन्होंने अपने ट्वीट में लिखा कि मुझे इस बात की बहुत प्रसंता हो रही है कि भारत सरकार ने सामाजिक न्याय के पुरोधा महान जननायक करपूरी ठाकुर जी को भारत रतनी से सम्माईट करने का निर्ने लिया है उनकी जर्म शताबदी के अफसर पर ये निर्नाय देशवासियों को गौर्माद्मित करने बाला है पिछरों और बंचितों के उठान के लिए करपूरी जी की आटूट प्रतिबदता और दूर दर्शी नेतित्व ने भारत के समाजिक राजनितिक परिदर्शिपर अमिट शाप छोड़ी है ये भारत त्रत्न नकेवल उनके आतुलनीय योगदान का विनम्र समान है बलकि इससे समाज में समरस्ता को और जादा बढ़ावा मिलेगा अब अफी मांगने की कोशिश की तो भीड का गुस्सा और बढ़ गया इस दोरान पतर्शनकारी इस बात पर अड़ गये कि जब तक वो लड़का जैश्री राम नहीं बोलता उसे वहां से आगे जाने नहीं दिया जाएगा अलांकि भीड के गुस्से को देखते हुए पुलिस वालों ने उस लड़के से पुलिस वैन के माइक पर ही जैश्री राम बुलवाया तब जाकर मामला शान्त हुआ उदर आम लोगों के लिए खुलते ही राम मंदिर में लोगों की भीड उमड़ाई पहले ही दिन आयोध्या में लाकों लोगों ने दर्शन किये दर्शन के लिए रात के तीन बज़े से ही राम मंदिर के में गेट पर लंबी लाइन लग दे पुरांट द्रिष्ठा के अगले दिन आम लोगों के लिए राम मंदिर के कपाट सुबह साथ बजे खुले और राम लेला के पहले दर्शन के लिए शद्धालूं की भीड़ों मड़ाई पहले ही दिन मंदिर में लाखों लोगों ने दर्शन की इतनी बड़ी संख्या में आये लोगों को सभालने में प्रशासन ने अपनी पूरी ताकट जोंगे सुबह सुबह ही सैकणों शद्धालूं मंदिर पहुँच गए मंदिर के अंदर जाने की कोशिश में धक्का मुक्की भी हुई समंदर की लेरों की तुरह दिख रहे रामभक्त अंदर जाने की कोशिश करने लगे और पुलिस वाले उन्हें रोकने और समझाने में जुट गए एक तस्वीर में दिखा कि भीड में फसे एक शक्स को तो सुरक्षा कर्मी खुद बचा कर बाहर लाया मंदर के चेकिंग सेंटर पर तो और ज़्यादा भीड थी वहां लोग पुलिस की बांधी रसी को पार करते हुए मंदर के गेट की और बढ़े और पुलिस वालोंने रसी पकड़ कर भीड को रोकने की कोशिश जारी मंदर कर पका कर दो कि अधिन झालों ऑफग बढ़े कर दो आपक कर दो सेंटर प्रीड कर भीड़र मंदर कर दो झाल झाल